चलिए शुरू करते हैं अनुपात और समानुपात पार्ट टू। सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। पहला नंबर प्रश्न है, नीचे दिए गए प्रश्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। एक बार मैं प्रश्न को लिख लेता हूं, कितना दिया हुआ है, चार अनुपात तेरह दिया हुआ है और यहाँ पर समानुपात का चिन्ह है। इसके बाद चौंसठ अनुपात प्रश्न चिन्ह यानी कि प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, तो आप इसको लिख सकते हैं चार बटे तेरह और यहाँ पर समानुपात लिखा हुआ है, इसका मतलब यहाँ पर बराबर का चिन्ह दे सकते हैं। और यहाँ पर चौंसठ अनुपात प्रश्न चिन्ह है तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं चौंसठ बटे प्रश्न चिन्ह। अब आपको क्या करना है, तिरछा तिरछी गुना कर देना है, तो चार गुने प्रश्न चिन्ह और इधर में चौंसठ गुने तेरह हो जाएगा। यहाँ से प्रश्न चिन्ह निकालना है तो प्रश्न चिन्ह बराबर क्या हो जाएगा, चौंसठ गुने तेरह बटे चार हो जाएगा। चार से काट लेते हैं तो सोलह चौके चौंसठ, सोलह से गुना कर लेते हैं तो सोलह तिया अड़तालीस के आठ हाथ में चार, सोलह एकम सोलह और चार बीस, यानी कि हो गया है इतना 208। तो देख लीजिए 208 कहाँ पर है, यानी कि चौथा नंबर ऑप्शन सही है। प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या होगा, यानी कि 208 होगा। अगला प्रश्न, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। अगर प्रश्न समझ में आ गया तो बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा। दूसरा नंबर प्रश्न में बोल रहा है नीचे दिए गए प्रश्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। अब यहाँ पर देखिए सेम क्वेश्चन है, लेकिन एक बार सॉल्व करके देख लेना है। अब डायरेक्ट सॉल्व करना है तो आप लिख सकते हैं नौ बटे पंद्रह लिख सकते हैं। इसके बाद पैंतालीस बटे प्रश्न चिन्ह इस तरीके से आप लिख सकते हैं। इसके बाद गुना करना है नौ गुने प्रश्न चिन्ह और इधर में हो जाएगा पैंतालीस गुने पंद्रह। अब यहाँ पर आपको शॉर्टकट में सॉल्व करना है तो नौ से डायरेक्ट काट देना है तो नौ पचे पैंतालीस यानी कि यहाँ पर प्रश्न चिन्ह है और इधर में कितना हो जाएगा, यानी कि पंद्रह पचे पचहत्तर, यानी कि देख लीजिए प्रश्न चिन्ह के जगह में क्या होगा, पचहत्तर होगा। तो कहाँ पर है, यानी कि चार नंबर ऑप्शन सही है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, एक बार अच्छा से सीखना है, समझना है, फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। अगला प्रश्न तीसरा नंबर, नीचे दिए गए प्रश्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। अब आप इसको क्या लिख सकते हैं, यानी कि 45 बटे प्रश्न चिन्ह लिख सकते हैं और बराबर में तीन बटे दो लिख सकते हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको गुना करना है तो प्रश्न चिन्ह गुने तीन हो जाएगा और इधर में 45 गुने दो हो जाएगा। अब यहाँ पर देख लीजिए तो यहाँ पर हम लोग गुना किए हैं तो प्रश्न चिन्ह यहाँ पर दो नहीं है, यहाँ पर प्रश्न चिन्ह है तो प्रश्न चिन्ह गुने तीन है। तो सबसे पहले तीन से इसको काट लेते हैं तो क्या हो जाएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी कि पंद्रह तिया पैंतालीस कट गया है। तो प्रश्न चिन्ह बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह दूना तीस, यानी कि प्रश्न चिन्ह के स्थान पर तीस होगा। तो देख लीजिए कहां पर है, तो दूसरा नंबर ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न चार नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। अगर प्रश्न समझ में आ गया तो बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा।
चौथा नंबर प्रश्न में बोल रहा है यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन, बी अनुपात सी बराबर चार अनुपात पांच, तो ए अनुपात सी का मान क्या होगा। तो आपको क्या करना है, ज्ञात करना है ए अनुपात सी का मान। तो आपको बटे में इस तरीके से लिख लेना है। यहाँ पर ए है तो ए से आपको स्टार्ट करना है, ए बटे बी, और कंटिन्यू इसी तरीके से आपको लिखते जाना है। यहाँ पर बी है तो बी से स्टार्ट करना है, बी बटे सी। यहाँ पर सी है तो सी तक ही जाना है, अगर डी रहेगा तो डी तक जाना है, यहाँ पर ई रहेगा तो ई तक जाना है। अब यहाँ पर देख लीजिए ए बटे बी का वैल्यू दिया हुआ होगा, यानी कि ए अनुपात बी का वैल्यू दिया है कितना है, दो अनुपात तीन है, तो यहाँ पर दो बटे तीन आपको लिख देना है। यहाँ पर देख लीजिए बी अनुपात सी वहां पर दिया होगा, बी अनुपात सी कितना है, चार बटे पांच है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं यानी कि चार बटे पांच। तो इस तरीके से आपको लिखना है। अगर कट रहा है तो आपको काट लेना है, अगर नहीं कट रहा है तो आपको डायरेक्ट गुना कर देना है। तो यहाँ पर देख लीजिए कटेगा नहीं, तो चार दूना आठ हो गया और नीचे में पाँच तिया पंद्रह, यानी कि अनुपात में कितना हो जाएगा, यानी कि आठ अनुपात पंद्रह हो जाएगा। तो देख लीजिए आठ अनुपात पंद्रह कहाँ पर है, यानी कि तीसरा नंबर ऑप्शन सही है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। अगला प्रश्न पांच नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। इसमें क्या है, यदि ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी बराबर दो अनुपात पांच तथा सी अनुपात डी बराबर तीन अनुपात पांच, तो ए अनुपात डी बराबर क्या होगा। तो सबसे पहले आपको ए बटे डी लिखना है। अब आपको क्या करना है, बराबर में यहाँ पर ए है तो ए से स्टार्ट करना है, ए बटे बी। अब आपको क्या करना है, बी बटे सी, इस तरीके से आपको कंटिन्यू लिखते जाना है। यहाँ पर डी है तो डी तक आपको जाना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए सी है तो सी से स्टार्ट होगा, सी बटे डी, यहाँ पर डी है तो आपको डी तक ही जाना है। इससे फायदा क्या हुआ, अब यहाँ पर आपको समझना है। यहाँ पर ए बटे डी है तो यहाँ पर भी ए बटे डी है। अगर आप बी बी को काट सकते हैं, यहाँ सी सी को काट सकते हैं, तो ए बटे डी ही बचेगा। लेकिन इस तरीके लिखने से फायदा क्या होगा, यानी कि ए बटे बी का वैल्यू वहां पर दिया हुआ है। ए अनुपात बी कितना है, तीन अनुपात चार है, तो आप लिख सकते हैं तीन बटे चार। इसके बाद बी अनुपात सी बराबर कितना है, बी अनुपात सी यानी कि दो बटे पाँच आप लिख सकते हैं। इसके बाद सी अनुपात डी कितना दिया हुआ है, यानी कि तीन अनुपात पाँच है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं इस तरीके से। अगर कुछ कट रहा है तो आपको काट लेना है, तो यहाँ पर देखिए दो से कट रहा है, दो दूना चार, अब किसी से नहीं कटेगा तो गुना कर देना है, तो कितना हो जाएगा, अब गुना कर लेते हैं तो तीन तिहाई नौ हो जाएगा, ऊपर में नौ हो गया और नीचे में पाँच पचे पच्चीस और पच्चीस दूना पचास, यानी कि इतना हो गया। तो अनुपात में क्या होगा, यानी कि नौ अनुपात पचास होगा। देख लीजिए कहाँ पर है, नौ अनुपात पचास, यानी कि चौथा नंबर ऑप्शन सही है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, लेकिन एक बार सीखना होगा, समझना होगा। अगला प्रश्न छह नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। इसमें क्या बोल रहा है, यदि ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी बराबर पाँच अनुपात सात तथा सी अनुपात डी बराबर आठ अनुपात नौ, तो ए अनुपात डी बराबर क्या होगा। यानी सेम क्वेश्चन है, लेकिन एक बार आपको सॉल्व कर लेना है। तो ए अनुपात डी, ए अनुपात डी यानी कि ए बटे डी का वैल्यू आपको निकालना है। तो क्या करना है, ए बटे बी, बी बटे सी, सी बटे डी, इस तरीके से फटाफट लिखना है। तो ए अनुपात बी कितना दिया हुआ है, यानी कि तीन बटे चार, इसके बाद बी अनुपात सी कितना है तो पाँच बटे सात, इसके बाद सी अनुपात डी कितना है आठ बटे नौ। इस तरीके से फटाफट आपको लिखना है और जो कट रहा है उसको काट लेना है। तो देख लीजिए चार दूना आठ ये कट चुका है और तीन तिहाई नौ ये कट चुका है। अब नहीं कटेगा तो आपको क्या करना है, गुना कर देना है, यानी कि यहाँ पर कितना हो जाएगा पाँच दूना दस, तो यहाँ पर दस हो गया और बट्टे में सात तिया इक्कीस, यानी कि इतना हो गया, यानी कि दस अनुपात इक्कीस हो गया। देख लीजिए दस अनुपात इक्कीस कहाँ पर है, तो चौथा नंबर ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न छह नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। अगर प्रश्न समझ में आ गया तो बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा। इसमें क्या है, यदि ए अनुपात बी बराबर पाँच अनुपात नौ, बी अनुपात सी बराबर चार अनुपात तीन तथा सी अनुपात डी बराबर दो अनुपात तीन, डी अनुपात ई बराबर दो अनुपात पाँच, तो ए अनुपात ई बराबर क्या होगा। तो आपको सबसे पहले ए बटे ई लिख लेना है। अब आपको डायरेक्ट ए बटे बी फटाफट लिखना है, बी बटे सी, इसके बाद सी बटे डी, इसके बाद डी बटे ई, इस तरीके से फटाफट आपको लिख लेना है। तो ए अनुपात बी कितना है, तो पाँच बटे नौ है। इसके बाद बी अनुपात सी कितना है, तो चार बटे तीन, इस तरीके से आपको लिखना है। इसके बाद सी अनुपात डी कितना है, तो दो अनुपात तीन है, इस तरीके से लिखना है। इसके बाद डी अनुपात ई कितना है, तो दो अनुपात पाँच है, तो इस तरीके से आपको लिखना है। जो कट रहा है काट लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए किससे कटेगा, यदि कुछ कट रहा है तो काट लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए पाँच और पाँच कट रहा है, अब कोई नहीं कटेगा तो डायरेक्ट गुना कर देना है। तो यहाँ पर देख लीजिए यानी कि चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, यहाँ पर सोलह हो गया और बटे में कितना हो जाएगा, यानी कि तीन तिहाई नौ और नौ गुने नौ यानी कि नौ नौ इक्यासी। तो देख लीजिए कितना आ गया है, सोलह अनुपात इक्यासी। सोलह अनुपात इक्यासी कहाँ पर है, तो देख लीजिए यानी कि दूसरा नंबर ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न आठ नंबर, इसमें क्या बोल रहा है, यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात पाँच, बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात चार हो तो ए अनुपात बी अनुपात सी का मान होगा। आपसे पूछा है कि ए अनुपात बी अनुपात सी का मान क्या होगा। तो सबसे पहले आपको लिखना है, तो सबसे पहले क्या दिया हुआ है, ए अनुपात बी दिया हुआ है, तो आपको इस तरीके से लिखना है ए अनुपात बी। इसके बाद इसके नीचे में लिखना है बी अनुपात सी, इस तरीके से आपको लिखना है। जैसे पहला अनुपात है ए अनुपात बी और दूसरा अनुपात है बी अनुपात सी, तो यहाँ पर इसमें भी बी है और इसमें भी बी है, तो ये दोनों को सीधा में यहाँ पर इस तरीके से लिखना है। लेकिन आपको इसको नहीं लिखना है, मैं समझाने के चलते लिखा हूँ, आपको डायरेक्ट वैल्यू को लिखना है। तो ए अनुपात बी कितना है, यानी कि दो अनुपात पाँच है, और बी अनुपात सी कितना है, तो तीन अनुपात चार है। तो यहाँ पर आपको तीन अनुपात चार इस तरीके से लिखना है, यहाँ पर तीन है। सबसे पहले इसको गुना करेंगे तो ए का वैल्यू मिल जाएगा, और इसको गुना करेंगे तो सी का वैल्यू मिल जाएगा, और इसको गुना करेंगे तो बी का वैल्यू मिल जाएगा। तो इसको गुना करने से क्या हो जाएगा, दो तिया छः, यानी कि यहाँ पर छः हो गया। इसके बाद इसको गुना करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह, यानी कि यहाँ पर पंद्रह आ गया। और लास्ट में इसको गुना करेंगे तो पाँच चौके बीस, यहाँ पर बीस आ गया। अब आपको क्या करना है, अगर इसमें कुछ कॉमन है तो कॉमन को हटा देना है, लेकिन इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है तो ये डायरेक्ट आंसर आ गया है। देख लीजिए छः अनुपात पंद्रह अनुपात बीस कहाँ पर है, छः पंद्रह बीस, छः पंद्रह बीस, यानी कि तीसरा नंबर ऑप्शन सही है। तो इस तरीके से सॉल्व करना है। अगला प्रश्न नौ नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। अगर प्रश्न समझ में आ गया तो बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा। इसमें क्या बोल रहा है, यदि ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात पाँच, बी अनुपात सी बराबर दो अनुपात तीन हो तो ए अनुपात बी अनुपात सी का मान है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ए अनुपात बी का वैल्यू कितना है तो तीन अनुपात पाँच है, इस तरीके से लिख लेना है। इसके बाद बी अनुपात सी कितना है तो दो अनुपात तीन है, तो इस तरीके से आपको लिख लेना है। इसके बाद इसको गुना करेंगे तो ए का वैल्यू मिल जाएगा, इसको गुना करेंगे तो बी का वैल्यू मिल जाएगा, इसको गुना करेंगे तो सी का वैल्यू मिल जाएगा, क्योंकि आपको निकालना है ए अनुपात बी अनुपात सी का मान क्या होगा। तो इसको गुना करेंगे दो तिया छः यहाँ पर आ गया है। इसके बाद इसको गुना करेंगे तो पाँच दूना दस, यानी कि यहाँ पर दस आ गया है। इसके बाद पाँच तिया पंद्रह, यानी कि इतना आ गया है। अब आपको देखना है अगर इसमें कुछ कॉमन है तो कॉमन को हटा देना है, तो कुछ भी कॉमन नहीं है तो डायरेक्ट आंसर हो गया। देख लीजिए छः दस पंद्रह, छः दस पंद्रह, यानी कि दूसरा नंबर ऑप्शन सही है। तो इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है और इस तरह का प्रश्न को सॉल्व करने के लिए बहुत ही आसान है, लेकिन एक बार आपको सीखना होगा, समझना होगा, प्रैक्टिस करना होगा। अगला प्रश्न दस नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। इसमें क्या बोल रहा है, यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन, बी अनुपात सी बराबर पाँच अनुपात छः, सी अनुपात डी बराबर तीन अनुपात चार हो तो ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी का मान क्या होगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले ए अनुपात बी का वैल्यू लिखना है कितना है, तो दो अनुपात तीन है। इस तरीके से आपको लिखना है। इसके नीचे बी अनुपात सी का मान कितना है, तो पाँच अनुपात छः है। तो इस तरीके से आपको लिखना है पाँच अनुपात छः। इसके बाद इसके नीचे लिखना है, जैसे यहाँ पर बी बी एक साथ में है और यहाँ पर देखिए बी अनुपात सी है और नीचे में क्या है, सी अनुपात डी है। तो यहाँ पर आपको सी को सी के साथ मिला के लिखना है। तो सी अनुपात डी कितना है, यानी कि तीन अनुपात चार है। इस तरीके से आपको लिखना है। अब यहाँ पर आपको समझना है, अगर इसको गुना करेंगे तो ए का वैल्यू मिल जाएगा और लास्ट में इसको गुना करेंगे तो ये डी का वैल्यू मिल जाएगा। अब आपको समझना है ए और डी के लिए तो बहुत आसान है, अब आपको समझना है बी और सी के लिए। बी और सी के लिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यानी कि यहाँ पर क्या है, तीन है। अगर यहाँ से इस तरीके से चलेंगे तो बी का वैल्यू मिल जाएगा, अगर इधर से चलेंगे तो सी का वैल्यू मिल जाएगा। अब गुना कर लेते हैं, तो सबसे पहले इसको गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, यानी कि दो पचे दस और दस तिया तीस, यानी कि यहाँ पर आ गया तीस। इसके बाद आपको क्या करना है, ए का वैल्यू मिल चुका है, अब बी का वैल्यू निकालना है। तो बी के लिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे और इधर से चलेंगे तो बी का वैल्यू मिल जाएगा। तो कितना हो जाएगा, यानी कि पाँच तिया पंद्रह और पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी कि ये तीनों को गुना कर लिए तो कितना आया, यानी कि पैंतालीस। तो यहाँ पर पैंतालीस रखेंगे। इसके बाद सी के लिए, तो सी के लिए क्या करेंगे, यहीं से स्टार्ट करेंगे लेकिन इधर से, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यानी कि तीन छक अठारह और अठारह तिया चौवन, यहाँ पर आ गया है चौवन। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ चौवन, यहाँ पर कितना है, चौवन है। इसके बाद आपको डी के लिए, ए और डी के लिए तो आसान है, ये तीनों को सीधा गुना कर देंगे तो डी का वैल्यू निकल जाएगा। तो कितना हो जाएगा, तो देख लीजिए, यानी कि तीन छक अठारह, तीन छक अठारह और अठारह चौके बहत्तर, यहाँ पर हो गया बहत्तर। अगर कुछ कॉमन है तो कॉमन को हटा देना है, तो क्या कॉमन होगा, यानी कि इसमें कितना है, इसमें तीन है, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है। तो सबसे पहले तीन हटाते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा दस, यानी कि दस तिया तीस हो जाएगा, और तीन से यानी कि पंद्रह तिया पैंतालीस और तीन से अठारह तिया चौवन, यहाँ पर अनुपात का चिन्ह है, यहाँ पर अठारह तिया चौवन। इसके बाद यहाँ पर तीन से डिवाइड कर लेते हैं तो तीन दूना छः, एक बच गया तो क्या हो जाएगा बारह, यानी कि तीन चौके बारह। अब फिर से देखते हैं कुछ कॉमन है तो यहाँ पर दस है, यहाँ पर पंद्रह है और यहाँ पर अठारह है, यहाँ पर चौबीस है, यानी कि अब कोई भी कॉमन नहीं है। तो ये आंसर आपको डायरेक्ट मिल गया, यानी कि ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी का मान इतना होगा। देख लीजिए दस पंद्रह अठारह चौबीस, दस पंद्रह अठारह चौबीस, दस पंद्रह, अठारह, चौबीस, यानी कि दूसरा नंबर ऑप्शन सही है। तो इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है, अगर एक बार सीख लेंगे, समझ लेंगे और प्रैक्टिस किए हुए रहेंगे तो इसी प्रश्न को आप बहुत ही आसान तरीके से कम समय में सॉल्व कर सकते हैं। अगर कहीं पर समझने में प्रॉब्लम हुआ होगा तो कमेंट में लिख के बताइएगा, मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।